नमस्कार, मैं वर्ष्णवी एश्टी पांचवी कक्षा ये विबाग में पढ़ने वाली चात्रा हूँ मैं आज हिंदी साहिती के महान संत कवी गोस्वामी तुर्षिदास जी का बचपत का परिचे देने जा रही हूँ तुर्षिदास जी का जन्म 13 अगश्ट 1532 में उत्तर प्रदिश के चित्रकूर्चिले के राजा कर गाउं में हुआता इनके पिता जी का नाम आत्म राम दुबे और माता जी का नाम हुलसीता तुर्षिदास जी के बचपत का नाम राम बोला था जब तुर्षिदास जी का जन्म हुआ तब बेरोने के बज़ाए इनके मुख से सबसे पहले राम का नाम ही निकलाता इसलिए इनका बचपत का नाम राम बोला रखा गया इनके जन्म 32 दातों के साथ ही हुआता हर 94 अपनी मां की कोप में 9 महीने तक रहता है लेकिन तुर्षिदास जी 12 महीने तक अपनी मां की कोप में रहे जन्म के दूसरे दिन की माता का चोड़ जाना, पिता का सद्यास ले लेना और फिर पांच वर्ष बाद लालन पोशन करने वाली दासी चुनिया कापी चोड़ जाने से तुर्षिदास जी अकेर पढ़ गरे थे तक वहां के रमानत के मटवासी के आदेश पर करने वाले नन हरिदास ने इनको अपना लिया और राम बोला को अपने अयोध्य आश्रम में राने दे दिया तुर्षिदास जी बचपन चेही तेज बुद्धिवाले ते जो भी एक बार पढ़ते ते वो उनको कंतस्त हो जाता ता ये रहा तुर्षिदास जी का बचपन का परिशे दन्यवाद